हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, सेकंड ग्रेड मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट करवाया जा रहा है मेरे द्वारा। तो उसके अंतर्गत हम पढ़ रहे थे एलजेब्रा टॉपिक। आप लोगों के number system, plane geometry, surface area and volume, trigonometry, inverse trigonometry and trigonometric functions complete हो चुका है। और इसके अंतर्गत फिर मैंने एलजेब्रा स्टार्ट करा था। एलजेब्रा में क्वाड्रेटिक इक्वेशन कंप्लीट हो गया। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कल एक लॉन्ग वीडियो एक घंटे का लाया था, उसमें मैंने कंप्लीट करवा दिया। आज इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे ज्योमेट्रिकल, geometric Progression को, यानी जीपी को। ठीक है दोस्तों, चलिए अब समझते हैं जीपी क्या कहती है और जीपी क्या होती है। चलिए, तो हमारा आज रहेगा जीपी के बारे में डिस्कशन। सबसे पहले समझेंगे जीपी होती क्या है। जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था कि एक सीक्वेंस के अंदर अगर कोई भी दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर्स का डिफरेंस अगर सेम है तो आप उसको कहते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, और उस डिफरेंस को यानी उस अंतर को आप कहते हो कॉमन डिफरेंस, यानी कि उभयनिष्ठ अंतर। लेकिन आज हम पढ़ रहे हैं जीपी, तो जीपी में जस्ट उसका उल्टा होता है। जीपी में क्या हो जाएगा कि आप कोई भी दो कॉन्सेक्यूटिव नंबर का रेशियो निकालेंगे, यानी उनका अनुपात निकालेंगे, और अगर वह अनुपात बराबर आता जाता है तो आप उसे कहते हैं कि यह सीक्वेंस geometric Progression के अंदर है, यानी ये सीक्वेंस जीपी के अंदर है। ठीक है, तो अब आप सबसे पहले इसकी डेफिनेशन लिखेंगे, फिर कुछ फॉर्मूलाज, और फिर आप लोग जानते हैं कि मैं क्या करवाऊंगा, क्वेश्चंस। तो चलिए डेफिनेशन लिखते हैं। If ratio of any two consecutive numbers, consecutive terms is constant, ठीक है, ये कांस्टेंट लिखा है, throughout the sequence, sequence, then sequence is called GP. ठीक है, अब मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं कि ये डेफिनेशन लिखवा इसका मतलब क्या है। If A one, A two, A three up to A N are in GP, then A two upon A one is equal to A three upon A two is equal to A four upon A three. और ये कहाँ तक चलेगा, तो ये रेशियो ए एन अपॉन में ए एन माइनस वन तक। इस रेशियो को हम क्या कहेंगे, तो उसमें क्या था डिफरेंस यानी कॉमन डिफरेंस, तो यहाँ रेशियो है तो हम कह देंगे कॉमन रेशियो। समझ में आ गई बात। कॉमन रेशियो को आप आर से रिप्रेजेंट करते हो, यहाँ भी फर्स्ट टर्म को आप ए से ही रिप्रेजेंट करोगे। तो जीपी की डेफिनेशन क्या हुई, if ratio of any two consecutive term is constant throughout the sequence then sequence is called GP. Hindi में अगर आप किन्हीं दो लगातार पदों का अनुपात निकालते हैं और वह नियत रहता है तो उस अनुक्रम यानी सीक्वेंस को गुणोत्तर श्रेणी कहते हैं। ठीक है, फिर मैंने बता दिया कि यदि A one, A two, A three, A four, A five, A N तक जो है टर्म्स ये जीपी में है तो A two upon A one, A three upon A two, A four upon A three, A N upon A N minus one जो रेशियो है वो कहलाएगा कॉमन रेशियो, जिसको रिप्रेजेंट किया जाता है आर से। ठीक है, अब next, if first term of GP is A, यानी कि किसी भी जीपी यानी गुणोत्तर श्रेणी का पहला पद ए है एंड कॉमन रेशियो आर, उसका कॉमन रेशियो क्या है R, then GP geometric progression will be A, A R, A R two, A R three up to A R N तक ये चलता रहेगा। मतलब कि आपके पास में अगर किसी भी जीपी का पहला पद, पहला पद ए दे रखा है और उसका कॉमन रेशियो आर दे रखा है तो आप उसको जो है ये लिख सकते हैं A, A R, A R two, A R three, A R four, मतलब आर की पावर जो है वो बढ़ती जाती है एक एक एक। ठीक है, चलिए अब हम सबसे पहले जो है लिखेंगे नोट पॉइंट। अब जैसे कि मैंने उसमें लिखवाए थे ग्यारह नोट पॉइंट, वैसे ही यहाँ भी आपको टोटल सात से आठ कुछ नोट पॉइंट्स लिखवा रहा हूँ और वो नोट पॉइंट्स लिखने के बाद में आपका स्टार्ट हो जाएगा क्वेश्चन सेशन। ठीक है, चलिए तो पहला पॉइंट है आपके लिए कि nth पद अगर लिखना है, यानी nth term of GP, यानी कि जीपी का अगर एनवा पद लिखना है तो उसमें भी ए एन से रिप्रेजेंट कर रहे थे, यहाँ भी आप ए एन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, टी एन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हो, और वो होता है ए आर की पावर एन माइनस वन, यानी जिस पद की बात हो रही है उससे एक कम पावर होती है, तो A R N minus one. ठीक है, ये तो हुआ एनवा पद निकालने का तरीका। दूसरा फॉर्मूला मैं लिखवा रहा हूं, sum of n terms of a GP, यानी कि जीपी के अंदर जो एन टर्म्स है तो उन एन टर्म्स का जो सम होगा वो क्या होगा, तो S N is equal to हो जाएगा A into one minus R की power N upon one minus R. और दूसरा आप यहाँ जो है देखो, आर अगर एक से बड़ा आ जाए तो आप ये भी कह सकते हो इसका formula A R N minus one upon में आर माइनस वन। लेकिन यहाँ याद रखिएगा एक कंडीशन है कि are is equal to कभी भी वन नहीं हो सकता। समझ में आ गई बात, आर इक्वल टू वन नहीं हो सकता है, ये बात आपको याद रखनी है। ठीक है, तो nth term तो क्या है, T N is equal to A R N की पावर एन माइनस वन। दूसरा है सम ऑफ एन टर्म्स कैसे निकालते हैं, तो S N is equal to होता है A into one minus R N upon में वन माइनस आर, या फिर अगर आर जो है एक से बड़ा आ जाए, या आप यहाँ लिख लीजिए, लो कंडीशंस मैं यहाँ भी बता ही देता हूँ। ये कब लिखना है, जब आर लेस देन वन हो, एक से छोटा होगा तो ये पॉजिटिव आ जाएगा, और अगर आर एक से बड़ा हो तो ये वाला पॉजिटिव आ जाएगा। समझ में आ गई बात। तो ये थे आपके सेकंड पॉइंट जो आपको याद रखना है। थर्ड नोट पॉइंट है सम ऑफ इनफाइनाइट टर्म। ये तो था एन टर्म के लिए। अब अगर आपके पास जो जीपी है उस जीपी में अनंत पद है यानी इनफाइनाइट टर्म्स है, तो जीपी का सम क्या होता है, तो आप लिख लीजिए, और ये भी बहुत काम का फॉर्मूला है, sum of infinite terms of a GP, ठीक है। तो ये जो है दोस्तों आपके एस इनफाइनाइट हो जाएगा और ये होता है, दो फॉर्मूले यहाँ निकल कर आएंगे, एक तो हो जाएगा A upon one minus R और एक हो जाएगा प्लस माइनस इनफाइनाइट। जब आपका आर जो है वो माइनस वन से लेकर के वन के बीच में है तब तो होता है A upon one minus R. समझ में आ गई बात। और अगर आपका मॉड are जो है वो greater than is equal to one हो जाए, यानी कि एक से बड़ा आ रहा हो आपका आर, तो उसका सम होता है इनफाइनाइट। ये कंडीशन इसलिए याद रखनी है क्योंकि आपको आर के ऊपर ही आंसर डिपेंड करेगा, इनफाइनाइट भी आंसर आ सकता है और कोई नंबर भी आ सकता है अगर इसको सॉल्व करेंगे तो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चौथा नोट पॉइंट आपको लिखवाया जा रहा है कि जिस प्रकार से मैंने एपी में बताया था तीन पद लेने हैं तो आप क्या लोगे, तो वैसे ही अगर आपको कोई बोले कि तीन टर्म लेने हैं, यानी थ्री टर्म्स इन जीपी, कोई बोले कि आप एज्यूम करिए कोई तीन टर्म जीपी के अंदर, तो वो तीन टर्म्स कौन से लोगे आप, ए अपॉन आर, ए और ए आर। समझ में आ गई बात। अगर आपसे वो कह दे कोई फोर टर्म्स इन जीपी, तो आप क्या लोगे, तो आप चार पद कौन से लोगे, A upon R cube, A upon R, फिर ए आर और आप ले लोगे ए आर क्यूब। समझ में आ गई बात। यहाँ जो है कॉमन रेशियो क्या है, तो मैं लिखवा रहा हूँ, देख लीजिए यहाँ। इसमें जो कॉमन रेशियो यानी सी आर जो है वो क्या है, आर। इसमें जो आपका सी आर है यानी कॉमन रेशियो जो है वो है आर स्क्वायर, ठीक है। और अगर कोई कह दे कि फाइव टर्म्स, तो आप लिखिए फाइव टर्म्स इन जीपी, तो पांच पद अगर जीपी में लेने हो तो आप लेंगे A upon R square, A upon R, A, A R और ए आर स्क्वायर। समझ में आ गई बात। और कॉमन रेशियो क्या हो जाएगा इसके लिए, तो सी आर हो जाएगा आपका आर, ठीक है। ये था आपका कौन सा पॉइंट दोस्तों, ये था आपका फोर्थ पॉइंट। अब हम लिखेंगे फिफ्थ पॉइंट। फिफ्थ पॉइंट, जैसा कि मैंने एपी में बताया था कि किसी पद को आप जो है एक कोई नंबर अगर पूरी सीक्वेंस में जोड़ते हैं या घटाते हैं तो उसके कॉमन डिफरेंस पे कोई इफेक्ट पड़ा था क्या? नहीं। लेकिन अगर किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसमें भी मल्टीप्लाई होता था, किसी नंबर से डिवाइड कर रहे हो तो उसमें भी डिवाइड होता था। वैसे ही यहाँ पर भी अगर आप जो है किसी नंबर में क्या करते हो, किसी भी के को या जो है आप किसी अदर नंबर को जोड़ देते हो तो उसका जो है आपके कॉमन रेशियो क्या रहेगा, वो ही रहता है। समझ में आ गई बात? ठीक, जोड़ते घटाते हो तब भी वही कॉमन रेशियो रहेगा, गुणा करते हो तब भी वही कॉमन रेशियो रहेगा, और डिवाइड भी करोगे तब भी वही कॉमन रेशियो रहता है। तो मैं यहाँ देखो पहले लिख रहा हूँ if A one A two A three up to A N are in G P, ये तो जीपी में है तो चलेगा, लेकिन अब मैंने क्या करा, A one plus minus K कर दिया, A two plus minus K कर दिया, और अप टू कहाँ तक, A N plus minus K कर दिया। तब भी कॉमन रेशियो जो होगा वो यहाँ हम अभी एक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखवा रहा हूँ, तो अभी इसको स्टॉप करिए। फिर हमने क्या करा, किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया ए एन इंटू के, ठीक है, और हमने क्या कर दिया, के से डिवाइड कर दिया, A two upon K, A three upon K, up to A N upon में के। समझ में आई बात? अब मैं यहाँ जो लिखवा रहा हूँ वो देखिएगा, जब भी आप किसी नंबर को प्लस या माइनस करोगे तो जो सीक्वेंस आएगा वो नॉट इन जीपी। क्यों? अरे भाई किसी नंबर को जोड़ा घटाया तो जो आपकी सीक्वेंस थी वो तो जीपी में ही नहीं रहेगी, तो उसका कॉमन रेशियो कुछ भी हो सकता है। पहली बात तो वो जीपी में ही नहीं है तो उसका कॉमन रेशियो होगा ही नहीं, ठीक। अगर किसी नंबर से आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो उसके कॉमन रेशियो पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, वो आर का आर ही रहेगा। अगर किसी नंबर से डिवाइड भी कर दिया तब भी कॉमन रेशियो आर का आर ही रहेगा, ठीक है। लेकिन आपने खुरापाती करके कुछ और ही कर डाला। क्या कर डाला आपने? चौथी चीज कर डाली जो आपने एपी में नहीं करी थी, और आपने क्या करा कि नंबर्स की पावर में कोई एक कॉमन नंबर चढ़ा दिया, यानी कि आपने सबका स्क्वायर कर दिया, सबका क्यूब कर दिया, सबकी फोर पावर लगा दी, तो फिर आपके जो है बेटा सी आर पर इफेक्ट पड़ेगा।
और तब आपका कॉमन डिफरेंस क्या हो जाएगा, आर की पावर के, यानी जो पावर आपने सभी टर्म्स में लगाई वो की वो पावर उसके कॉमन रेशियो आर में भी लग जाएगी। ठीक है, साथ ही साथ आपने एक और अच्छी सी खुरापाती कर ली। क्यों? क्योंकि मैंने तो लॉग पढ़ रखा था तो मेरे दिमाग में एक खुरापाती आई। अच्छा, तो खुरापाती ये आई कि मैंने सबके आगे लॉग लगा दिया, यानी एल एन कर दिया, L N A one, L N A two, L N A three, और कहाँ तक, एल एन ए एन तक। तो जो इसका कॉमन डिफरेंस है यानी कॉमन रेशियो जो है सी आर, वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपके एल एन आर, यानी कि कॉमन रेशियो के भी लॉग लग जाएगा। समझ में आई बात? ये पॉइंट पांचों के पांचों याद होने चाहिए, डायरेक्ट इनसे क्वेश्चन देखने को आपको मिलने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट, ये बहुत ही अच्छी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। आपको कोई भी नंबर चेक करने हो कि जीपी में है या नहीं है तो आप इस प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हो। तो आप लिखेंगे if A B C are in GP then B upon A equal to होगा सी अपॉन बी। इसका मतलब हुआ कि जो मिडल नंबर है उसका स्क्वायर होता है उसके दोनों साइड के नंबर्स के मल्टीप्लाई के। समझ में आई बात? यानी कि जो तीन नंबर के बीच में नंबर आ रहा है उसका स्क्वायर करो, उसके साइड के जो दोनों नंबर है उनका मल्टीप्लाई करो। अगर इक्वल आ जाता है तो वो तीनों के तीनों नंबर किस में कहलाएंगे, जीपी में कहलाएंगे। ठीक है, अब हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी एपी के अंदर कि आप अगर जो है इक्वल डिस्टेंस बिगनिंग से यानी स्टार्टिंग से इक्वल डिस्टेंस और पीछे से भी तीसरा आगे से भी तीसरा पद लेते हैं और उन दोनों को जोड़ते हैं तो वो हमेशा इक्वल आता जाता है। ऐसे ही आपका जीपी के अंदर क्या होगा, प्रोडक्ट हो जाएगा, यानी कि आप लिखेंगे product of terms equidistance, equidistance from the beginning, from the beginning and end is constant, and is equal to product of first and last term for a GP. कहने का मतलब है अगर आप जीपी के अंदर पहले और अंतिम पद का गुणा करते हैं तो वह गुणा इक्वल डिस्टेंस से, यानी आगे से तीसरा पीछे से भी तीसरे पद के गुणा के बराबर ही आता है। मैं इसको यहाँ लिखवा रहा हूँ, कैसे देख लो। If A one, A two, A three up to A N are, अच्छा रुकिए, लास्ट बार की तरह यहाँ पहले पद लिख देते हैं हम, कुछ तीसरा पद भी, A N minus two, A N minus one, A N are in G P, ठीक है। देन अब आप जो है पहला पद यानी ए वन और अंतिम पद यानी ए एन का गुणा करते हैं तो ये गुणा इक्वल आएगा, आगे से आपने लिया मान लो तीसरा पद और पीछे से भी आपने लिया तीसरा पद, तो इन तीसरे तीसरे पद के मल्टीप्लाई करेंगे उसके इक्वल। समझ में आ गई बात। ऐसे ही अगर आप आगे से दूसरा पद लेते हैं और पीछे से भी दूसरा पद लेते हैं तो इनका भी मल्टीप्लाई जो है वो इक्वल आएगा। समझ में आ गई बात। और ये इक्वल आएगा तो आपको ये पता ही है कि ये जो होगा इनका जो सफिक्स लगा रहता है, यानी जो ये इनके देखो बेस में जो नंबर लिखा रहता है ना वन और एन, ये अगर आप ऐड करोगे तो वो हमेशा इक्वल आएगा। देखो वन प्लस एन, ये three plus N minus two यानी वन प्लस एन, ये भी वन प्लस एन, तो ये हमेशा क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा सम करने पर। लेकिन उसके लिए भी मैंने बताया था अगर एक तरफ दो नंबर है तो दूसरी तरफ भी दो ही होने चाहिए, तीन पद नहीं हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इससे संबंधित हम करेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस। तो आप लिखिए पहला क्वेश्चन, और पहला क्वेश्चन कहता है कि if A seven into A seventeen equal है ए टेन इंटू ए के के, देन फाइंड के। ये कह रहा है कि आपके पास में दो नंबर है, ठीक है, ए सॉरी दो नंबर का मल्टीप्लाई करा, ए सेवन पद का और ए सत्रह पद का और एक दसवें पद का, तो आपके पास एक कोई केवा और पद है, तो आप बताइए कि के की वैल्यू क्या होगी। मैंने बताया था ये सम जो है इक्वल आएगा, तो seven plus seventeen equal to ten plus K. इसको जैसे ही सॉल्व करोगे के बराबर आएगा फोर्टीन, क्योंकि ये है चौबीस माइनस दस चौदह। तो कहने का मतलब हुआ कि आप ए सातवां पद और ए सत्रहवां पद और एक दसवां पद और एक चौदहवें पद का अगर गुणा करते हैं तो वो बराबर आता है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे दूसरा question. In a GP if T three, आपको पता है ना ए एन कहें चाहे टी एन कहें वो इक्वल ही, यानी ये ए थ्री भी कह सकता था इसको, लेकिन इसने क्या कहा, टी थ्री कहा, एंड टी सिक्स इक्वल है माइनस वन बाय फोर के, then find T ten. Question क्या है कि भाई आपके पास में हमने ए थ्री यानी तीसरा पद दे दिया जीपी का और जीपी का छठा पद दे दिया माइनस एक बटा चार, आपको निकालना है दसवां पद। तो आप क्या करेंगे, तीसरे पद का टी थ्री का मतलब क्या है, इसका मतलब हुआ A R three minus one यानी कि A R two is equal to आ गया टू। ये हो गया एक काम कंप्लीट। नेक्स्ट टी सिक्स, इसका मतलब क्या हुआ A R six minus one यानी ए आर फाइव, ये इक्वल है किसके, माइनस वन अपॉन फोर के। ठीक है, ये हो गई हमारी पहली इक्वेशन, ये हो गई हमारी दूसरी इक्वेशन। जब भी आपको ऐसा एपी जीपी वाला जीपी का क्वेश्चन है, देखो एपी में तो क्या करोगे, गुणा या अरे सॉरी प्लस या माइनस, और अगर आपके पास में जीपी है तो आप या तो गुणा करो या फिर भाग करो। ठीक है, हमें यहाँ दिख रहा है कि अगर हम जो है देखो ए आर फाइव अपॉन में ए आर टू करें यानी minus one upon four upon में टू करें तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे आएगा देख लो, ए से ए कट जाएगा, आर स्क्वायर है ये कटेगा तो ये आर क्यूब आएगा। क्या आएगा, आर क्यूब, और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आएगा माइनस का वन बाय एट, यानी हमारे पास आ गया R cube is equal to minus one by eight. और इसका सीधा सा क्या मतलब है कि आर बराबर है माइनस का वन अपॉन टू। समझ में आ गई बात? तो आर आ गया हमारे पास में माइनस वन अपॉन में टू। अब इस आर को आप पुट कर दीजिए पहली समीकरण में, यानी ए आर स्क्वायर के अंदर। तो देखो ए इंटू आर स्क्वायर का मतलब हुआ वन बाय फोर, क्योंकि आर की value minus one by two है, इसका स्क्वायर करोगे तो आ जाएगा one by four is equal to हो जाएगा टू। तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, ए बराबर में एट। समझ में आई बात? तो हमारे पास में ए बराबर एट आ गया, आर बराबर माइनस वन बाय टू आ गया। अब बचा क्या है हमें निकालना, देखो ए और आर आ गया, अब हमें निकालना है टी टेन। तो टी टेन अगर निकालना है तो मैं यहाँ जो है येलो पेन से लिख रहा हूँ, देख लो। टी टेन बराबर हो जाएगा ए आर नाइन, ठीक है। इसमें वैल्यू पुट करो, eight into minus one upon two की पावर में नाइन, ठीक है। ये जो है ये क्या है, टू की पावर थ्री है, ये टू की पावर नाइन है। देखो इसको ये लिख सकता हूँ कि नहीं, टू की power three into minus one upon में टू की पावर नाइन। अब ये टू की पावर थ्री है, ये टू की पावर नाइन है, तो ये कटेगा तो ये क्या आएगा, टू की पावर में सिक्स, तो माइनस का वन अपॉन टू की पावर सिक्स, यही हमारा आंसर है। समझ में आ गई बात? यही हमारा क्या है, आंसर है। ठीक है, समझ में आ गई बात? तो आप लोगों को मुझे लगता है अब कोई डाउट नहीं होगा कि देखो ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे भाई, जीपी के अंदर ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं और आप आपको जो है क्वेश्चन करवा रहा हूं जिससे आपको समझ आएगा कि हमें किस किस प्रकार के क्वेश्चंस और भी पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए अब एक अच्छा सा क्वेश्चन उठा रहे हैं हम आपके सामने, थर्ड। और थर्ड क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है फाइंड सम, और सम निकालना है आपको two plus two two plus two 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 plus two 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 plus ये जा रहा है आपके प्लस टू एन टर्म्स तक, यानी कि ये टू जो है एन बार एन बार आएगा। कितनी बार आएगा, एन बार आएगा, यानी एन टर्म्स तक। अब इसका आपको सम निकाल करके बताना है।
तो मुझे लगता है कि आपको यह क्वेश्चन देखते ही दिमाग में आ रहा होगा कि सर इस क्वेश्चन में एपीजीपी का क्या लेना देना। दोस्तों इस क्वेश्चन में एपीजीपी का है लेना देना कैसे कि ये ना तो एपी दिख रही ना जीपी दिख रही, लेकिन ये जो क्वेश्चन सॉल्व होगा वो जीपी के कॉन्सेप्ट से ही सॉल्व होगा। और देखेंगे हम आपको सॉल्व करके दिखाने वाले हैं कि कैसे सॉल्व होगा। देखिए आप इसके अंदर क्या करिए, टू कॉमन ले लीजिए, तो क्या आ जाएगा one plus one one plus one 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 plus one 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 plus ये जो आपके एन टर्म्स तक वन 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 हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया। अब आप क्या करिए, इसका देखो ये फिक्स मेथड है तो आपको ये फिक्स का फिक्स पूरा मेथड याद रखना है और डायरेक्ट इसकी ट्रिक भी बताऊंगा कि जब जैसा दिखेगा तो इसका आंसर डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, लेकिन अभी आप सीखिए। अब इसमें क्या करेंगे, पूरे में नौ का मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ का डिवाइड भी करना पड़ेगा। नौ से डिवाइड और नौ से पूरे में मल्टीप्लाई करने पर ये हो जाएगा नौ, फिर ये निन्यानवे, फिर ये नौ सौ निन्यानवे और ये आपके वापस से एन टर्म्स तक। समझ में आ गई बात। अब इसको हम क्या लिख सकते हैं, तो इसको लिख सकते हैं two upon nine into ten minus one plus hundred minus one plus one thousand minus one up to N terms. ठीक है, यही रहेगा। अब देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ टू अपॉन नाइन तो एज it is, और इसमें ये जो minus one minus one minus one है ये एन टाइम्स तक बाहर आएगा तो ये तो हो जाएगा एन, इसको कर दो अलग और इस सीरीज को लिख दो अलग, यानी ten plus hundred plus one thousand, और ये कहाँ तक जाएगी, ये जाएगी टेन की पावर एन तक। अरे भाई देखो ये टेन है, ये टेन की पावर टू है, थ्री है, तो टेन की पावर एन तक जाएगी और माइनस में हो जाएगा एन। ये सर माइनस एन कहाँ से आया, तो ये जो एक दो तीन, ये देखो एक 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 एक, एक कितनी बार है, एन बार है, तो एन बार जुड़ जाएगा, एक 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 एन बार जुड़ जाएगा तो एन हो जाएगा। समझ में आई बात। तो ये हमने यहाँ माइनस कर दिया अलग से। अब इसको लिखेंगे टू अपॉन नाइन और ये देखिए ये क्या है, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू, टेन की पावर थ्री, टेन की पावर फोर, टेन की पावर एन। ये तो बन गई एक जीपी। जीपी में एन पदों का योग क्या होता है, ए इंटू आर अगर एक से बड़ा है तो आर की पावर एन, आर कितना है यहाँ दस है, देखो सौ में दस का भाग दस, एक हज़ार में सौ का भाग दस, दस हज़ार में हज़ार का भाग दस, तो ये आ गया आर की पावर दस आ गया, टेन की पावर एन माइनस का वन।
अपॉन क्या हो जाएगा आर माइनस वन यानी टेन माइनस वन और ये माइनस का एन एज it is. समझ में आई बात? ये तो पूरा का पूरा भाई ये जीपी था वो कन्वर्ट होके ये आया है। अब इसको हम लिखेंगे आगे तो ये क्या हो जाएगा two upon nine into ten into ten की power N minus one upon में ये नाइन माइनस एन। बस यही हमारा आंसर है, ये इतना ही सॉल्व होगा। अब मैं यहाँ आपको एक ट्रिक बता देता हूँ कि आपको यहाँ क्या करना है, ये फॉर्मूला याद रखना है। अगर ये थ्री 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 होता तो यहाँ आपके टू की जगह केवल आ जाता थ्री, फोर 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 होता तो यहाँ आ जाता फोर, फाइव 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 होता तो यहाँ आ जाता फाइव, बाकी सब ऐसे के ऐसे चलेगा। समझ में आ गई बात? ये ट्रिक इसलिए याद रखनी है क्योंकि इससे जो है दोस्तों जब भी क्वेश्चन आएगा तो आपको पूरी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, यानी इतना पूरा जो सॉल्यूशन मैंने बताया इतना आपको सॉल्यूशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। समझ में आ गई बात? ठीक है, अब ये तो ऐसे सॉल्व हो गया। अब मैं आगे कुछ आपको और ट्रिक्स बता रहा हूँ। ये एक ट्रिक थी, इसके अलावा और ट्रिक्स आप लिख लीजिए, ठीक है, डायरेक्ट ही। और ट्रिक्स के अंदर पहला, अगर आपको एक ही नंबर का मल्टीप्लिकेशन दे दिया जाए, यानी ए ए ए ऐसे लिख करके आपको मल्टीप्लाई करने को बोले, इसका अगर आपसे पूछे कि इसका सॉल्यूशन क्या होता है, तो जो इसका आंसर आएगा मल्टीप्लिकेशन वो आएगा ए अपॉन नाइन इंटू टेन की पावर एन माइनस वन। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। दूसरा एक और सीरीज बन सकती है यहाँ, वो बन सकती है zero point A plus zero point A A plus zero point A A A, और ये कहाँ तक, ये आपके चल सकता है एन टर्म्स तक। तो क्या हो जाएगा, इसका सम जो होता है वो होता है A upon nine into N minus one upon nine into one minus one upon ten की पावर एन। समझ में आ गई बात?
तो ये दो ट्रिक्स हैं जो आपको डायरेक्ट अगर ऐसी सीरीज मिल रही है तो आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो। समझ में आ गई बात? क्योंकि आप वहाँ सॉल्व करने बैठोगे, अपना ज्ञान वहाँ नहीं दिखाना है कि ओहो मुझे तो आता है। अरे आता है तो अच्छी बात है, सो आता क्या हुआ, तो आता है तो आएगा ही ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो हमें लेकिन आंसर जल्दी से जल्दी अगर लाना है तो वहाँ हम ये ट्रिक्स यूज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आपको फोर्थ क्वेश्चन करवा रहा हूँ मैं। If sum of three consecutive terms of a GP is 19 and the their product is 216, find S infinite. क्या निकालना है? एस इनफाइनाइट आपको निकालना है। क्वेश्चन क्या कह रहा है वो पूरा मैं समझा देता हूं। देखो, if sum of three consecutive terms of GP, GP के तीन पद दे रखे हैं कॉन्जिक्यूटिव लगातार वाले, उनका योग जो है वो है 19 और उनका जो गुणनफल है वो है 216। ठीक है, आपको एस इनफाइनाइट निकाल कर बताना है। ठीक है, इसके कहने का मतलब थ्री टर्म्स की बात कर रहा है तो अपन कौन से लेंगे, A upon R plus A plus A R. ये कितना दे रखा है, सम तो दे रखा है 19 और ए अपॉन आर गुणा ए गुणा ए आर कितना दे रखा है 216। मेरे हिसाब से कुछ को समझ आ गया होगा कि मैंने ये तीन पद क्यों बोले थे। जैसा कि उसमें डी कट रहा था वैसे यहाँ आर जो है ये एक दूसरे से कट जाएंगे, उसमें डी घट रहा था ना, यहाँ आर आर कट जाएंगे। तो क्या बचा, ए क्यूब बराबर 216 और क्यूब जो है ये किसका है, 6 का। 6 का क्यूब कितना होता है 216, इसलिए तो ए बराबर आ गया 6। ए बराबर 6 आ गया है तो ए इसमें पुट कर दो, यहाँ से आर निकल जाएगा। तो ये हो गया six upon R plus six plus six R is equal to nineteen. ठीक है, इसको जब आप पूरा आर एलसीएम लेकर के इधर मल्टीप्लाई वगैरह करेंगे तो ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगी और वो आ रही है six R square minus thirteen R plus six बराबर जीरो। कैसे मेरे को दिख रहा है देखो, आर इधर एलसीएम लोगे, इधर हो जाएगा नाइनटीन आर, बाकी का देखो ये सिक्स, ये सिक्स आर और ये सिक्स आर स्क्वायर, तो ये हो गया सिक्स आर स्क्वायर, ये सिक्स आर आ रहा है, ये नाइनटीन आर आ रहा है, ये इधर आएगा तो माइनस का प्लस का सिक्स माइनस का नाइनटीन यानी माइनस नाइनटीन आर, और ये सिक्स था तो ये सिक्स आ गया। ये बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसका रूट निकालेंगे, मैंने आपको बताया श्रीधराचार्य मेथड लगा सकते हो आप, ठीक है। तो देखो हम इसको थोड़ा अलग कर देते हैं, ये लो, यहाँ क्या लगा देंगे श्रीधराचार्य मेथड, यानी कि तेरह प्लस माइनस माइनस बी होता है, लेकिन ये माइनस का है तो प्लस हो जाएगा तेरह, तो तेरह प्लस माइनस बी स्क्वायर यानी कि one sixty nine minus four, A की वैल्यू सिक्स और सी की वैल्यू सिक्स अपॉन में टू इंटू सिक्स, इसको करो सॉल्व, ये हो जाएगा तेरह प्लस माइनस अंडर रूट, ये है एक सौ उनसत्तर माइनस चार चिंग चौबीस, चौबीस इंटू छः चिंग छत्तीस, छत्तीस इंटू चार, छत्तीस इंटू चार अगर आप करोगे तो वन फोर्टी फोर आएगा, तो one sixty nine minus one forty four upon में ट्वेल्व, ये हो जाएगा thirteen plus minus one sixty nine minus one forty four यानी ट्वेंटी फाइव, और ये आ जाएगा बाहर तो ये हो जाएगा फाइव, ये हो गया ट्वेल्व। यहाँ अगर आप प्लस साइन लोगे तो ये हो जाएगा एटीन यानी कि थ्री अपॉन टू, और अगर आप माइनस साइन लोगे तो ये हो जाएगा टू अपॉन थ्री। तो ये दो आर की वैल्यू आपके सामने आ चुकी है, ठीक है, आर की वैल्यू दोनों आ गई आपके पास में। चलिए अब ये जो दो आर की वैल्यूज आई है यह क्या है आर वन और इसको मान लो आर टू। तो अब आप एस इनफाइनाइट निकालोगे दो बार, एक निकालोगे आर कौन सा लेकर के, ये एक बार ये, लेकिन आपको जैसा कि पता है पहले से कि एस इनफाइनाइट अगर निकालना है और आर अगर एक से बड़ा है, यानी जो ये are to है तो ग्रेटर देन वन है, कितना है वन पॉइंट फाइव बड़ा है, तब तो इसके लिए तो आंसर एस इनफाइनाइट का क्या होगा इनफाइनाइट, और आर वन जो कि है वन से छोटा, तो इसके लिए एस इनफाइनाइट का फॉर्मूला, तो देखो एस इनफाइनाइट आर वन कितना हो जाएगा ए यानी six upon one minus R यानी कि टू अपॉन थ्री, इसको सॉल्व करेंगे तो ये तीन ऊपर आएगा, अठारह आंसर हो जाएगा। समझ में आई बात कैसे? अरे भाई देखो इधर लोगे LCM three minus two upon में थ्री, ये थ्री जाएगा ऊपर, कितना हो जाएगा eighteen, eighteen upon three minus two यानी थ्री माइनस टू वन, तो एटीन अपॉन वन यानी एटीन। और अगर आप ए आर टू के अकॉर्डिंग देखोगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस इनफाइनाइट, ठीक है, या फिर आप प्लस इनफाइनाइट भी दे सकते हो। ये वैसे आर टू जो है ग्रेटर देन वन है तो ये माइनस इनफाइनाइट नहीं आके प्लस इनफाइनाइट होगा, ठीक है। अगर ये नेगेटिव आ जाता, मतलब माइनस वन से बड़ा है, अरे वन से बड़ा है, लेकिन ऐसा हो जाए कि भाई ये नेगेटिव में आ रहा हो, माइनस वन से बियॉन्ड जा रहा हो, मैंने आपको लिखवाया है मॉड आर जो है वो ग्रेटर देन वन होना चाहिए, ठीक है। तो ये प्लस माइनस इनफाइनाइट, लेकिन हमारे जो है इस आंसर का कोई मतलब नहीं है, हमारा आंसर जो है वो एटीन गिना जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो क्वेश्चन मैंने जो आपको करवाया और जो आपको पूरे कॉन्सेप्ट बताए, मेरे हिसाब से आप लोगों को समझ में आ चुके होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिफ्थ, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है the sum of an infinite infinite number of terms of a GP is 15 and sum of their square is 45. Find the series. इसका क्या मतलब है क्वेश्चन का? क्वेश्चन कह रहा है कि if sum of an infinite number of terms of GP, यानी जीपी के अंदर आपके पास जो इनफाइनाइट टर्म्स का अगर सम जो है वो दे दिया हमने पंद्रह है, और, और जो नंबर है उनके स्क्वायर का सम अगर देखें तो वो है पैंतालीस। इनफाइनाइट टर्म्स के जो इनफाइनाइट टर्म्स है उनका सम तो दे दिया पंद्रह, और वही इनफाइनाइट टर्म्स का अगर हमने स्क्वायर कर दिया तो उनका सम आ जाता है पैंतालीस, ठीक है। तो आपको बताना है कि वो सीरीज क्या है, यानी आपको जो जीपी आएगी वो बतानी है। तो आपको क्या करना है, ए और आर निकालना है, फिर आप जीपी बना सकते हो, A, A R, A R square, A R cube, इससे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप लोगों को इसका आंसर इसी वीडियो में कमेंट करके बताना है। और पूरा सॉल्यूशन अगर आप लोग सेंड करना चाहते हैं तो जो नीचे व्हाट्सएप नंबर स्क्रॉल हो रहे हैं उसके ऊपर आप सेंड कर सकते हैं। इसी के साथ में जीपी टॉपिक भी आपका कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को एचपी यानी हार्मोनिक प्रोग्रेशन करवाऊंगा और उसके बाद एपी, जीपी, एचपी तीनों के तीनों कंप्लीट होंगे। फिर हम जो है नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर बढ़ेंगे और आप लोगों के लिए जो है आप लोगों को जैसा बताया गया है मॉडल पेपर भी अवेलेबल करवाएंगे, तो वहाँ से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। उससे पहले अगर कोई चाहता है तो मैंने आपको बताया है बुक लिस्ट में कि आप जो आई I T J E E mains के पिछले साल के क्वेश्चन पेपर है उनको सॉल्व करिए, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।